Hi friends, Punjab National Bank यानी कि पीएनबी, वो बैंक जिसके बारे में अच्छाई से ज्यादा बुराई फैलाई गई और ओवर हाइप करके इसको जबरदस्ती नीचे गिराया गया। दोस्तों आज हम इस बैंक की खासियतों के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो में ये जानेंगे कि पंजाब नेशनल बैंक में वो कौन सी इंपॉर्टेंट क्वालिटीज है जो इसे अपनी इंडस्ट्री में one of the fastest bank बना सकती है आने वाले टाइम में, और आपको एज अ रिटेल इन्वेस्टर इसमें किस प्रकार का प्रॉफिट, क्या मल्टीबैगर रिटर्न मिलने के चांसेस हो सकते हैं आने वाले चार पांच साल में, साथ ही इसका बैंक का बिजनेस मॉडल कैसा है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कैसी है और आने वाले टाइम में इसमें किस प्रकार की रनअप देखने को मिल सकती है। ये सारे क्वेश्चंस के आंसर्स आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। इसलिए दोस्तों सबसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि ऐसे रिसर्च वाले वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा लेके आता रहता हूं। मैं आपका दोस्त सागर, शुरू करते हैं दोस्तों Sagarnomics. तो सबसे पहले दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक के आ, वो आ, बेसिक्स के बारे में बात करते हैं कि बैंक किस प्रकार का है, क्या काम करता है और फंडामेंटल्स किस तरीके के हैं, वहां से बात करते हैं। Let's begin. तो यहां आप देख सकते हैं कि पंजाब नेशनल बैंक के दोस्तों ये फंडामेंटल्स हैं और आप ये देख सकते हैं कि यहां पर इसके करीब करीब सात करोड़ से ज्यादा कस्टमर्स है दोस्तों इसके, और सात हजार ब्रांचेज हैं इसकी पूरे देश भर में। और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पहला स्वदेशी बैंक है, इंडियाज फर्स्ट स्वदेशी बैंक, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से भी पहले पीएनबी का गठन हो चुका था। अब ये कुछ रेशियोज हैं इनके जिनके बारे में आगे भी डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो इसका 13.8 है, नेट इंटरेस्ट मार्जिन और ग्रॉस एनपीए वगैरह भी इसके काफ जो है वो हम सब डिस्कस करेंगे आने वाले टाइम में। लेकिन दस हजार यानी से ज्यादा यानी लगभग ग्यारह हजार ब्रांचेज हैं, चौदह हजार एटीएम्स हैं इसके, और आप ये देखिए कि बहुत बड़ा अट्ठारह करोड़ का कस्टमर बेस है, सात करोड़ नहीं सॉरी सॉरी दोस्तों अट्ठारह करोड़ का कस्टमर बेस है आफ्टर द मर्जर। अच्छा, अब इसकी अगर बिजनेस की बात करें तो अड़तालीस परसेंट जो बिजनेस है वो इसका दोस्तों लोन्स कॉर्पोरेट एडवांसेस से आता है, और अट्ठारह परसेंट जो रिटेल लोन लेने वाला है, कार लोन, होम लोन, उससे आता है। एमएसएमई जो छोटी इंडस्ट्रीज होती है, कंपनीज होती है, उनसे अट्ठारह परसेंट आता है, और कृषि से यानी कि एग्रीकल्चर से सोलह परसेंट इसका बिजनेस आता है लोन का। आ, ये है रिटेल की बात करें तो दोस्तों रिटेल बुक में हाउसिंग लोन 64 परसेंट, अभी तक हमने कॉर्पोरेट वगैरह की बात की, अब सिर्फ रिटेल की बात कि 64 परसेंट इसका बिजनेस कहां से आ रहा है, वो आ रहा है हाउसिंग लोन से। अब यहां एक चीज ध्यान देने वाली बात यह है कि जब से एच लिमिटेड का एचडीएफसी बैंक में मर्जर हुआ है, तो हाउसिंग लोन के क्षेत्र में बैंक की जो एचडीएफसी बैंक है उसकी पकड़ जबरदस्त मजबूत हो गई है। तो क्या इसका पीएनबी के बिजनेस पर असर पड़ेगा? निश्चित रूप से पड़ेगा। क्या एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस के बिजनेस पे असर पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। कितना पड़ेगा, कैसे पड़ेगा, ये भी हम देखेंगे, लेकिन ये आपको पॉइंटर्स के तौर पे जानना जरूरी है। ऐसे बहुत सारे हिंट्स मैं वीडियो में साथ में देता हुआ चलता हूं, इसीलिए कहता हूं, इसीलिए कहता हूं कि वीडियो लास्ट तक देखिए, क्योंकि दोस्तों फायदा आप ही का है उसमें। अधूरा देखोगे तो फिर अधूरा समझोगे और फिर अधूरे ज्ञान से कोई डिसीजन लो करके और फिर उसके बाद में नुकसान होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए पूरा देखना जरूरी है। मेरा कोई लाभ नहीं है, आपका लाभ है, इसलिए कह रहा हूं पूरा देखोगे तो। चलिए आगे देखें। <clears throat> समझ गए आप सारे सम, मेरी बात, क्योंकि मैं जानता हूं, मैं कमेंट्स में पढ़ लेता हूं आपके जो ख्याल है उनको। सो एनीवेज, बहुत प्यार और आपने सपोर्ट दिया, उसके लिए बहुत thanks है। और आगे बढ़ते हैं। ये रहा दोस्तों इंटरनेशनल बिजनेस और इंडस्ट्री एक्सपोजर। तो आप देखेंगे तो इस डिटेल में ज्यादा जाने में तो दोस्तों बहुत टाइम लगेगा। हम छोटा छोटा बता देते हैं कि इसकी जो सब्सिडरीज क्या है। एक पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस है जो हाउसिंग लोन को मैनेज करती है, पीएनबी गिल्ट्स है जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में डील करती है, PNB Met Life India insurance, आप जानते हैं इंश्योरेंस बिजनेस, रूरल बिजनेस और बाकी सारे भी बिजनेसेस इसके हैं। ओबीसी से इसका मर्जर हुआ था, जो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स था उससे, और साथ में यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, ये 2020 में मर्जर हुआ था पीएनबी के साथ में। ये मर्जर की डिटेल्स है जिनमें अभी जाने से कोई लाभ नहीं है। चलिए फंडामेंटल्स में देखिए, जल्दी से नजर डालते हैं। 83,000 करोड़ रुपीस की दोस्तों मार्केट कैप है इसकी बैंक की, और आप अगर ध्यान दें तो इतनी बड़ी मार्केट कैप लेकर के चलने वाला बैंक बेचारा 75 रुपए की शेयर प्राइस लेकर के चल रहा है। अब जब आप वीडियो देखेंगे तो हो सकता है 10 रुपए 5 रुपए कम ज्यादा होती रहे प्राइस, लेकिन फिर भी आप देखिए इतना बड़ा बैंक और इतनी छोटी सी प्राइस। डिविडेंड कंटिन्यूअसली दे रहा है 0.87%, पे आउट डिविडेंड का 21% है, यानी 100 रुपए पे ये 21 रुपए का डिविडेंड दे रहा है करीब। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत धीमे है 4%, और रिटर्न ऑन इक्विटी भी 3% है। यहां थोड़ा सा ये ढीला सरकारी रवैया इसका नजर आ सकता है। आगे देखें तो प्रमोटर के पास टोटल होल्डिंग बेहतर मतलब 73% है। डेट को हम लोग बैंकों में ज्यादा कंसिडर कर नहीं सकते क्योंकि काम ही डेट का होता है इनका, इंटरेस्ट और डेट का। आगे देखें तो ग्राहम नंबर से भी दोस्तों ये बहुत नीचे चल रहा है, यानी 106 ग्राहम नंबर है और ये 74 के आसपास चल रहा है। तो साफ तौर पर भाई साहब ये है अंडर वैल्यूड शेयर, अंडर वैल्यूड, ये बिल्कुल अपनी जो असली कीमत है उससे नीचे चल रहा है। आगे देखें इसमें तो ये देखिए यहां पर ये ना इसका मैं दे देता हूं आपको शेयर प्राइस जिस तरह से चल रही है वो आप देख सकते हैं कि बहुत ही जिगजैग मूवमेंट है, बहुत अनइवन मूवमेंट है, थोड़ा थोड़ा अप ट्रेंड है पर बहुत ज्यादा नजर नहीं आया। और कारण यही है कि पुरानी खराब न्यूज के चलते हुए इसको जबरदस्ती दबा के रखा गया है। आगे इसके बिजनेस पे नजर डालते हैं तो यहां देखें ये दोस्तों रिसेंट जो क्वार्टरली रिजल्ट्स है उनको एक बार देख लेते हैं।
अभी सितंबर में जो क्वार्टर आया ना उसमें आप देखेंगे तो ये पच्चीस हजार की जगह पे छब्बीस हजार करोड़ का इसका जो शेयर, इसका जो बिजनेस है सेल्स वो बढ़ी है। फाइनेंशियल प्रॉफिट तो भाई साहब फाइनेंसिंग का प्रॉफिट तो नेगेटिव चल रहा है इसका। और अगर आप बात करें इसमें टोटल प्रॉफिट नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट में ग्रोथ आई है तेरह सौ की जगह पर उन्नीस सौ नब्बे करोड़ रुपए की। सो दोस्तों यहां एक ग्रोथ आप साफ तौर पे देख सकते हैं और उसका सीधा असर कहां पड़ा है, अर्निंग पर शेयर पे, जो पहले किसी जमाने में एक रुपए के आसपास होती थी, अब वो एक रुपए इक्यासी पैसे। बहुत इंप्रेसिव तो नहीं है, लेकिन फिर भी ग्रोथ तो ग्रोथ ही होती है। अब आप एनुअल रिजल्ट्स पे नजर डालें तो यहां आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो एनुअल ईपीएस है वो 29, 43, फिर माइनस का 43, दो रुपए, पांच रुपए, तो इसलिए जिगजैग चला है। और इसमें जो नीरव जी थे उनका बहुत बड़ा रोल रहा है जहां तक मैं समझता हूं। हालांकि बैंक खुद भी प्रोफेशनली मैनेज इतना रहा नहीं है, उसका भी रोल है, क्योंकि ये अपने ब्रांचेस वगैरह को अपग्रेड नहीं करते, वो कागजी कार्रवाई चलती रहती है, डिजिटल टेक्नोलॉजी में इतने एडवांस नहीं है। सो इनको आगे बढ़ने के लिए अपने आप को अपग्रेड करना जरूरी है। डिविडेंड भी कभी दिया कभी नहीं दिया वाली कहानी इनकी चल रही है। सो मैं दोस्तों इनको कहूंगा कि ये आ, मतलब ऐसा नहीं है कि आप इसके लिए एक्स्ट्रा पैसे देके इसको खरीदें, इस पे आप नजर रख सकते हैं। अगर आप देखें तो यहां नजर डालें तो प्रमोटर्स ने सेवेंटी परसेंट से ऊपर होल्डिंग रखी है और एफ आई आईज ने पहले तीन परसेंट से ज्यादा रखा हुआ था, अब उन्होंने घटा करके two point six five percent holding कर दी है। जबकि देश के लोग ज्यादा खरीद रहे हैं, दस परसेंट के आसपास डी I Is थे, अभी वो थर्टीन पॉइंट एट जीरो हो गए हैं। सो ठीक है, मतलब थर्टीन और टू फिफ्टीन के आसपास पंद्रह सोलह परसेंट जो इसके पास में होल्डिंग है वो इन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की है, तो वो ठीक है, बहुत ज्यादा ऐसा कोई अच्छा या बुरा इसमें नहीं कह सकते। ये दोस्तों इसके एक बार फाइनेंशियल रिजल्ट्स का जो कंपनी प्रेजेंटेशन है उसको एक बार देख लेते हैं। अब आप ये देखिए, इसको देख करके आपको ऐसा नहीं लग रहा है जैसे कि कभी किसी जमाने में इंडिया रिजल्ट्स डॉट कॉम करके वेबसाइट होती थी उसके ऊपर ऐसा दिखता था, या फिर आपने कभी आईसीआईसीआई डायरेक्ट का डीमैट अकाउंट यूज किया हो उसमें आपने ऐसा देखो, टेक्स्ट ही टेक्स्ट। इस पूरे वीडियो में ना, प्रेजेंटेशन में ना आपको समझ नहीं आएगा कि फोकस कहां करना है। तो जिस तरह का प्रेजेंटेशन होता है उसी तरह की कंपनी की स्ट्रेटेजी होती है। आप ये देखिए, ये नंबर्स नंबर्स नंबर्स, ये सारी स्लाइड्स में इतना टेक्स्ट इतना नंबर, क्या आप एक बार ये देख के कह सकते हैं कि इस कंपनी का बेसिक फोकस कहां है? आप बता दो मुझे, पूरा पीपीटी देख लो आप, ये लो, ये देखो आप, यहां पर कहीं पर भी आप ये बता सकें। अभी मैंने टाइटन पर एक वीडियो बनाया था तो आपने देखा बिल्कुल क्लियर, आ, मैंने आ, इस, इस पे बनाया था आइशर मोटर पे, बिल्कुल क्लियर है स्ट्रेटेजी ऐसी कंपनीज की। पर ये क्या कर रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, ये देखो सारा प्रेजेंटेशन कंप्लीट हो गया। आप पूरे प्रेजेंटेशन में मुझे ये बता दीजिए कि भाई साहब ये कंपनी का मेन फोकस क्या है। जैसे टाइटन का था कि उसको वॉचेस बनानी है, उसको ज्वेलरी बनानी है, उसको आ, साड़ी सेल करनी है और लग्जरी गुड्स सेल करनी है, बिल्कुल क्लियर था। लेकिन यहां तो आपको सब कुछ ही दिखेगा, पर फिर भी मैं मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये जो है ना यहाँ ये जो भेजा जिसको हम कहते हैं, इसमें क्लैरिटी ऑफ थॉट होना बहुत जरूरी है। और ये शुरू होती है किसी कंपनी के टॉप मैनेजमेंट से। अगर टॉप मैनेजर कहेगा कि सिर्फ एक सेंटेंस पे ध्यान दो, और वो ये है कि रिटेल लोन हमें 20% से बढ़ाने हैं, बाकी सब कुछ हटा दो तो दोस्तों अपने आप कंपनी में ग्रोथ आती है। लेकिन पीएनबी जैसे बैंक में ना ग्रोथ कहां से आएगी, चारों तरफ इसका ध्यान है। ये रिटेल भी बढ़ाना चाहते हैं, ये कॉर्पोरेट भी बढ़ाना चाहते हैं, ये एक्स करना चाहते हैं, वाई करना चाहते हैं, जेड करना चाहते हैं। तो स्ट्रेटेजी, फोकस, कहीं पर क्लैरिटी इसमें नजर नहीं आ रही है। अगर क्लैरिटी लाएंगे तो इस बैंक जैसी ग्रोथ किसी और बैंक में देखने को नहीं मिलेगी, ये भी मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। तो <clears throat> वापस चलते हैं प्रेजेंटेशन पे, और इसी वजह से वीडियो लंबी होती है क्योंकि बीच बीच में ना मैं आपको कुछ ना कुछ छोटी छोटी चीजें इंपॉर्टेंट बताता रहता हूं। अब देखिए ये है दोस्तों इनकी जो रेटिंग एजेंसी है उनका क्या कहना है। रेटिंग एजेंसी ने, क्योंकि सरकारी बैंक है और गवर्नमेंट की बैंक बैकिंग है, तो रेटिंग एजेंसी ने इसको पॉजिटिव आउटलुक दिया है, ए ए प्लस दिया है इसको। जो इसके टायर वन बॉन्ड्स हैं, टायर टू बॉन्ड्स हैं, इन सबको इन्होंने ट्रिपल ए और ए वन प्लस वाली रेटिंग दी है, क्योंकि इनको पता है कि पैसा कुल मिलाकर के गवर्नमेंट के पास सुरक्षित है, इस बैंक का कोई रिस्क नहीं है इसके अंदर। तो इस तरह से पॉइंट ऑफ नॉन वायबिलिटी वाला इश्यू तो खैर इसमें है ही नहीं बेसल थ्री वाले में। तो कुल मिलाकर के रेटिंग एजेंसी का तो यही कहना है कि भाई अगर इसकी डिटेल में तो नहीं जाएंगे, अदरवाइज बहुत लंबा हो जाएगा, बट इनका ये कहना है कि कंपनी में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनके जो लोन है, इनके जो जो डेट इंस्ट्रूमेंट्स है सब सेफ है। हाँ, ये जरूर कह रहे हैं कि यहां पर जो स्वॉट एनालिसिस कर रहे हैं तो कह रहे हैं कि स्ट्रेंथ क्या है कंपनी के पास, वो है कि मेजोरिटी ओनरशिप किसके पास है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में। लॉन्ग ट्रैक रिकॉर्ड है ऑपरेशंस का, वो कब से चल रहा है भाई, हम तो जन्मे भी नहीं थे उस टाइम से, तब से चल रहा है। और बाकी सारे नंबर्स ठीक ठाक है इसके। वीकनेसेस जो मैं कह रहा था, improvement in asset quality albeit remains moderate. भाई एक बात बताओ आप मेरे को कि इसमें आपने देखा हो अगर तो इसका जो कासा रेशियो है ना, चलो रेशियोज पर मैं एक बार बाद में डिस्कस करूंगा, तो कासा रेशियो इसका बहुत कम है। एक बार रेटिंग एजेंसी वाली चीज को खत्म करते हैं। तो देखिए ये कुल मिलाकर के ये करें कि लिक्विडिटी स्ट्रांग है, भाई कुछ भी कर लो लेकिन पैसा कंपनी के पास कोई टेंशन नहीं है उसकी, जितना बैंक के पास में जो भी कुछ कर्जा वर्जा सब कुछ मैनेज करने की पूरी कैपेसिटी है। यहां आप देखो तो हाँ, यहां काम की चीज आ गई है, वो ये आ गई है कि भाई टोटल इनकम जो है वो 87,000 करोड़ कब 22 में, और ये हो गई 97,000 करोड़, तो ठीक है, मतलब ग्रोथ है। प्रॉफिट में भी, प्रॉफिट में ग्रोथ नहीं है, प्रॉफिट में क्या है जी, प्रॉफिट में घाटा है। इनकम बढ़ी, रेवेन्यू बढ़ा, लेकिन प्रॉफिट क्या हो गया 3400 करोड़ से 2500 करोड़, तो इसका मतलब फालतू के खर्चे ज्यादा है इनके। और वो भी किस चीज में, नेट एनपीए में। भाई इनका नेट एनपीए जो है ना वो 4.79 था पिछले साल और अब हो गया 2.72। तो ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स होते हैं ना, जो अपन किसी को कर्जा देते हैं, अब बैंक ने किसी को कर्जा दिया, वो कर्जा लेने लायक ही नहीं था लेकिन जबरदस्ती दे दिया और वो आदमी ऐसी चिड़िया की जैसे इंडिया से भाग के चला गया। ऐसा मतलब बहुत सारे लोग इंडिया में भी होंगे, पर वो पैसा वापस आया ही नहीं। तो उनको बैंक को क्या करना पड़ता है, 90 डेज के बाद में अगर पैसा नहीं आ रहा है तो उसको एनपीए में डालना पड़ता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में, और फिर बाद में उसको राइट ऑफ करना पड़ता है, उसके लिए प्रोविजनिंग करनी होती है। तो कुल मिलाकर के जितना एनपीए कम होगा उतना अच्छा होता है। इस केस में आप देखोगे तो एनपीए कम हुआ है, लेकिन उसका सीधा असर प्रॉफिटेबिलिटी पे पड़ गया, और बाकी और नंबर्स वगैरह की देखने का भी कोई मतलब है नहीं। हम चलते हैं यहां पर। अब देखिए ये ना जब जागो जब सवेरा का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है भाई। आईसीआईसीआई बैंक का मैंने शायद जब कभी अकाउंट खुलवाया था तो उस टाइम, आज से कोई पता नहीं दो दशक पहले से मैं यूज कर रहा हूं उसको, तो मतलब सत्रह अठारह साल तो यूज किए होंगे, तब से डेबिट कार्ड और बाकी सारी चीजें यूज कर रहा हूं, नेट बैंकिंग वगैरह। और पीएनबी जो है वो अब ये न्यूज दे रहे हैं, कब की न्यूज है जी ये? है अक्टूबर 27, मतलब अभी की ये लेटेस्ट न्यूज है जिसमें ये कह रहे हैं कि PNB shifting gears to becoming IT driven banking power house. अब इनको याद आ गई है कि भाई साहब अब ना डिजिटल बनना है हमें। ऐसा नहीं लग रहा है जैसे थोड़ा जल्दी याद आ गई है इनको, बस 10-20 साल की देरी हुई है बस, इससे ज्यादा नहीं है। तो दोस्तों ऐसे सोते रहने वाले बैंकों को ना कोई खड़ा होकर के ऐसे खींच के जगाने वाला चाहिए, ऐसे गिरेबान पकड़ के कि भाई उठ जाओ, दुनिया बहुत आगे बढ़ गई है। इतना अच्छा बैंक है लेकिन इतना ढीले तरीके से चलता है, इसीलिए ग्रो नहीं करता। तो आगे तो इस तरह से ये गोयल साहब अब नींद से जाग गए हैं, आप देख सकते हो इनका मुस्कुराता हुआ चेहरा, और इनको याद आ गया कि भाई डिजिटल भी करना है हमें, ऐप ऐप भी बनाना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पीएनबी का दोस्तों टेक्निकल चार्ट है, तो यहां आप नजर डाल सकते हो कि ये कंसिस्टेंट ग्रोथ को शो कर रहा है, लगातार हाई हाईज बनते जा रहे हैं। भाई ग्रोथ तो है इसमें, आप कुछ भी मान लो, बुरा भला बुरा जो कहना है कह दो, लेकिन यहां पर ये इन्होंने मूविंग एवरेजेस को क्रॉस ओवर दिया है। कब दिया है? अक्टूबर 23 में। और ये ना मतलब नहीं, ये क्या, हाँ हाँ मतलब ये 22 में दिया है इन्होंने पिछले साल, मूविंग एवरेज क्रॉस करके उसके बाद में कंटिन्यूअसली ग्रोथ पे चल रहा है ये। तो कंपनी ग्रो तो कर रही है बैंक, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन और ये देखो इन्होंने ये चैनल भी तोड़ा है यहां से, ये जो प्राइस चैनल चल रहा था ना पहले, ये इन्होंने तोड़ा यहां पर और उसके बाद में ये सस्टेन कर गए, इसलिए ये ग्रोथ आगे चलेगी। इन्होंने फ्लैग पैटर्न बनाया एक तरह से, और मूविंग एवरेज और ये सारे जो जितने इंडिकेटर है एमएसीडी वगैरह वो सारे भी ठीक ठाक ही इंडिकेट कर रहे हैं। मंथली चार्ट पर अगर इसके नजर डालें तो मंथली चार्ट इसलिए नजर डाली जाती है ताकि लॉन्ग टर्म का व्यू भी लिया जा सके, क्योंकि डेली चार्ट में वो पता नहीं पड़ता। तो यहां देखेंगे तो एक सुंदर सा चित्र बनता हुआ नजर आएगा, और वो ये है कि ये लॉन्ग टर्म के मूविंग एवरेजेस जो है वो क्रॉस कर रहे हैं और उसके बाद ग्रीन कैंडल्स बनती हुई और साथ में एमएसीडी आरएसआई ऊपर की तरफ जाती हुई साफ तौर पे दोस्तों इसको अप ट्रेंड में दिखाती है आपको। तो अगर बैंक ने कोई बड़ी आ, कोई बेवकूफी नहीं करी और यदि मान लीजिए इसका मैनेजमेंट प्रोफेशनली चलता है तो दोस्तों ये साफ तौर पे अप ट्रेंड में है। प्राइस को आप ऊपर जाते हुए साफ तौर पे देखेंगे, ये बहुत जल्दी आपको अगर ये कंटिन्यू रहा तो ये 150 के लेवल भी टच करने में कोई बड़ी बात नहीं है। अगर यहां से ये कंपनी के साथ कुछ नेगेटिव न्यूज वगैरह आती है तो हो सकता है आपको 65 60 के लेवल पर परचेजिंग के लिए या बाइंग के लिए एक अपॉर्चुनिटी मिल जाए। सो, दोस्तों ये ओवरऑल इसका एक एनालिसिस है। साथ में मैं आपको ये चीजें और बता दूं कि देखिए ये नंबर्स पे नजर डालनी भी आपको जरूरत है। क्या कि कंपनी का प्रॉफिट है वो सब तो हमने देख लिया कि बढ़ रहा है, क्या हो रहा है जो, लेकिन यहां आप देखिए नेट एनपीएस, ये बहुत इंपॉर्टेंट नंबर्स है दोस्तों, ये नोट कर लीजिए आप कि ये जो नंबर्स मैं आपको दिखा रहा हूं ये भाई साहब आपको बहुत जरूरी है किसी भी बैंक को एनालाइज करने के लिए। जिसमें सबसे पहला है ग्रोस एनपीए, वो देखिए ग्रोस एनपीए इनके लगातार कम हुए, ठीक है, 7.73 से दिस, तो मतलब साल भर में जो एनपीएस थे वो जीरो ये 10.48 से कम होके 6.96 हो गए, यानी कम बैंक की असेट क्वालिटी सुधरी है, ये अच्छी बात है। और जो नेट एनपीए थे वो 3.8 से कितने हो गए 1.47, लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि अगर आप ये एचडीएफसी बैंक के या आईसीआईसीआई बैंक के इनके देखोगे एनपीएस तो आपको नजर आएंगे zero, zero point three six, zero point four, उसके मुकाबले में इसके हैं करीब करीब 1.47। तो अभी भी बैड लोन्स का भूत पूरा उतरा नहीं है, पर एक चीज की दाद देनी पड़ेगी कि इन्होंने बहुत तेजी से अपने बैंक की जो असेट की क्वालिटी है ना उसको सुधारा जरूर है, और यही वजह है कि आने वाले टाइम में इसमें ग्रोथ मिलने देखने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो दोस्तों ये ओवरऑल एक आपके सामने पिक्चर मैंने रखी है। हाँ, यहां एक चीज और देख लीजिए आप कि नेट जो इनकम होती है आपकी और जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो इनका 2.04 से 6.6 हुआ है। यह भी ग्रोथ है, ये भी एक अच्छा फिगर है कि इनका नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो बढ़ा हुआ है इनका। तो दोस्तों ये ओवरऑल इसका एनालिसिस मैंने आपके सामने एक छोटे रूप में प्रेजेंट करने की कोशिश की है। कैसा लगा आपको जरा मुझे बताइए, और आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल है तो जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। दोस्तों पीएनबी पर अभी बहुत कुछ चर्चा करने की बाकी है, लेकिन एक वीडियो में मैं सब कुछ कवर नहीं कर सकता। आने वाले दिनों में इस पर अपडेटेड वीडियो भी जरूर बनाऊंगा, अगर आप लोग चाहेंगे तो आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा। और हाँ दोस्तों, एक चीज बता दूं कि ये डिस्क्लेमर हमारी तरफ से है कि ये कोई बाइंग या सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, आपके एजुकेशन के लिए ही ये वीडियो बनाया गया ताकि आप शेयर मार्केट की चीजों को समझें और फिर किसी अच्छे फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करके अपना डिसीजन लें। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अभी से ऑन कर दीजिए, और हां अपने सारे दोस्तों में शेयर करने की आपको जरूरी करना है, ये काम करना ही है, ये मेरी तरफ से आपको रिक्वेस्ट है श्रद्धापूर्वक, सबको पहुंचाइए अच्छी नॉलेज। पता नहीं कौन लोग नीरव मोदी के भूतों के अंदर ही बैठे हुए हों कि भाई पीएनबी नहीं खरीदना, पीएनबी बुरा है। भाई कोई अगर बैंक अच्छे रास्ते पे चल पड़ा है तो वो भी आपको कंसिडर करना चाहिए ना। सो दोस्तों इसके साथ ये वीडियो खत्म करते हैं, अगले वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं। और हाँ, एक अच्छा इन्वेस्टर बनने के लिए जरूरी है कि आपके पास में एक अच्छा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म हो, एक अच्छा डीमैट अकाउंट प्रोवाइडर हो, और उसके लिए मेरी जो रिसर्च है उसमें मैंने बहुत सारे बैंकों के, नॉन बैंकों के, ब्रोकिंग हाउसेस के, सब के करीब पिछले 20 साल से यूज ही कर रहा हूं अलग अलग। वो करने के बाद में जो मुझे बेस्ट लगे हैं उसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दिए हैं। आप यहां से क्लिक करके और अपना डीमैट अकाउंट खोलिएगा, और आप जब आप खोलेंगे तो कहीं ना कहीं आपके इस भाई की भी सहायता थोड़ी बहुत हो जाएगी, क्योंकि हल्का सा उसमें कुछ मामूली सा बाल बराबर प्रॉफिट जो है हमारा भी इसमें बन सकता है। तो दोस्तों आप मदद करेंगे तो मुझे खुशी होगी। हाँ, कोई प्रॉब्लम आए तो मुझसे पूछ भी लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।